वहीं कोरोना के दौर में प्रदेश का सहकारिता विभाग लगातार काम में लगा हुआ है। इसी क्रम में आज गोमती नगर में उत्तर प्रदेश राज्य निर्माण सहकारी संघ लिमिटेड मुख्यालय में निर्माण सामग्री परीक्षण प्रयोगशाला का शुभारंभ हुआ। इस मौके पर सहकारिता मंत्री mukut bihari verma से खास बातचीत की हमारे संवाददाता रामानुज भट्ट ने। सुनिए।
उत्तर प्रदेश में सहकारिता विभाग लगातार जो है नए आयाम चुन रहा है और इस बार प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है। प्रमुख सचिव रहे हैं और साथ में mukut bihari verma जो मंत्री हैं सहकारिता के। सर, आज प्रयोगशाला का उद्घाटन किया गया, आखिर क्या कुछ खास है इसमें, क्योंकि पहले जो है इसके लिए दिक्कत होती थी।
निश्चित रूप से जैसे जैसे हम आत्मनिर्भर भारत की ओर बढ़ रहे हैं, वैसे आत्मनिर्भर विभाग की ओर भी बढ़ रहे हैं। अभी तक प्रशिक्षण के लिए और टेस्टिंग के लिए हमको किसी दूसरे की लैब में जाना पड़ता था। अब हमने अपनी लैब बना ली है, जिस लैब में हम अपने लोगों को प्रशिक्षित भी कर सकेंगे और अपना परीक्षण भी कर सकेंगे। अभी तो हमारी लैब छोटी है, आवश्यकता भर की है, लेकिन धीरे धीरे इसको और भी बढ़ाएंगे, जितनी आवश्यकता होगी उतनी इसको बढ़ा लेंगे।
सर, अगर इससे हटके अगर बात की जाए, राजनीति की बात की जाए, प्रियंका गांधी लगातार जो है ट्विटर पर रह रही हैं। इस बार माना जाए प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में आ रही हैं, क्या लगता है कितने तरीके से?
देखिए, प्रियंका गांधी आ रही हैं, निश्चित रूप से उनको आना चाहिए, वो एक पॉलिटिकल पार्टी के वो हैं, लेकिन उन्होंने देख लिया वो आज नहीं आ रही हैं, लगातार कितने दिनों से आ रही हैं और हर उसमें दखल दिया है और उसमें उन्होंने परिणाम देखा है। निश्चित रूप से आगे भी जहां आएंगे वो अपना काम करेंगे। उत्तर प्रदेश की जनता अब पहचान चुकी है और अपने निर्णय ले चुकी है।
एक अंतिम सवाल है कि सहकारिता को लेकर पिछली सरकारों में कई सवाल खड़े हुए थे, इस बार ऐसा क्या कुछ खास है कि क्या बदलाव हुआ है?
अब सहकारिता की दिशा में आपको ये लगेगा, एक तो सहकारिता ने विश्वसनीयता अर्जित की है। आज समाज में सहकारिता के प्रति जो चर्चाएं थी वो चर्चाएं बंद होकर सकारात्मक चर्चाएं प्रारंभ हुई हैं। दूसरा, अभी तक सहकारिता विभाग में केवल 3 संस्थाएं थी जो लाभ में थी, पैक्सफेड, यूपीसीबी, एसडब्ल्यूसी, बाकी सब घाटे में थे। और आज हम कह सकते हैं कोई भी संस्था, एक भी संस्था हमारी घाटे में नहीं है, सब लाभ में हो गई। अब घाटे का शब्द समाप्त हो गया।
एक बात तो ये थे सहकारिता मंत्री mukut bihari verma, जिन्होंने साफ तौर पर बोला प्रयोगशाला होने से अब दूसरी प्रयोगशाला में नहीं जाना पड़ेगा। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए जो सहकारिता विभाग अलग किया गया है जो केंद्र में, उससे कहीं ना कहीं एक बड़ा लाभ होगा, जिससे प्रदेश की जनता को भी बड़ा लाभ होने को है। इससे देखना ये होगा कि आखिर उत्तर प्रदेश के अंदर आगे सहकारिता विभाग पर जब सवाल निशान खड़े होते थे, क्या ये सवाल निशान इस सहकारिता विभाग जो केंद्र से अलग हुआ है उनके खड़े होने से नहीं होंगे। कैमरा अमरीश के साथ रामनुज भट्ट, Jantantra tv, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.